ओम श्री महाप्रग्य गुर्वे नमः ओम श्री महाप्रग्य गुर्वे नमः मैं रास्ते में देख रहा था कि बहुत कार खाने तब एक बात याद आ गई कि इतने कार खाने हैं अनेक बस्तों का उत्पादन कर रहे हैं बहुत प्रोडक्शन हो रहा है एक कोई कार खाना मैं देखना चाहतूं वह है या नहीं वह मुझे दिखाई नहीं आचाजे तुलसी बिहार बंगाल की यात्रा कर रहे थे हम पत्ना पहुंचे पत्ना युनिवर्शिटी में आचारी वर का श्वागत का आयोचन उस समय वहां राज्यपाल थे जाकिर हुशे रामधारी शिंग आदी आदी काफी वहां के प्रमुख व्यक्ती स्वागत में थे जाकिर हुशे ने जो एक बात कही वै बात मुझे यादा उन्होंने कहा कि पंडित नहरू आधुनिक युग के पुरोधा है बैज्यानिक रिष्टी वाले हैं हिंदुस्तान आजाद हो गया और बहुत बड़े-बड़े कारखाने स्थापिट किये जा रहे हैं कई कारखानों बड़े कारखानों के नाम लोंने गिनाये पर मानव बनाने का कारखाना कोई नहीं आचारी श्री आप ने अनुब्रत का कारी शुरू कर और मानव बनाने का कारखाना निर्मित किया है इसलिए मैं आपका श्वागत करता जाकिर हुशेन के ये बात आज भी मुझे याद है और मैं देख रहा था रुमए कि मानव निर्मान का कारखाना कौन सा है अनेक बस्तुएं बन रही है पदार्थ हावी हो गया और चेतन नीचे दब गया आज की समश्या को हम दो पंक्तियों में समश्ने का प्रेत्न करें तो ये स्वीकारोक्ति करने में हमें कोई कठिनाई नहीं होनी चाहिए कि मानव और चेतन ये तो नीचे चला गया और पदार्थ शिर पर आ गया शिखर पर चला गया मानव नीचे रह गया सबसे बड़ी समश्या है पदार्थ की उप्योगिता को हम ऐस्वीकार ने करी उसके बिना जीवन नहीं चलता पर पदार्थ पेरों के नीचे रहे और चेतन उपर रहे समाज संती से जीता है और अच्छा चलता है और जब पदार्थ उपर आ जाता है और चेतना नीचे चली जाती है तब इतनी समश्याएं पैदा होती है उन में हिंसा की सबसे बड़ी समश्या है हिंसा की समश्या का मूल भी हम गहन चिंतन करें तो पता चलेगा कि यह पदार्फ का हावी होना ही हिंसा की समश्या है भूमी, सत्ता, अधिकार और पैशा यह सब पदार्फ के नाना रूप हैं अगर यह नीचे रहे तो असांति का कोई प्रस्ण ही नहीं होता कलें और शंगर्फ का प्रस्ण नहीं होता सब इन चार बस्तों की परिक्रमा कर रहे हैं कैसे करें खोजकर मुस्की ले समश्या एक एक छोटा सा ब्यंग बड़ा मार्भी किस विशे में प्रकाश डाज रहा है एक व्यक्ति अविवाहित था उससे किषी ने पूचा के तुमने बव़ा क्यों नहीं किया के मैं आदर्स पतने की खोज में हूं कोई मिली किया एक मिली थी तो फिर कर ले ना था कि वो आदर्स पत्रे की खोज में थी जोनोर शाह देखी कोई आदर्स पत्म को खोज रहा है कोई आदर्स पत्म को खोज रहा है बिवा संबंद नहीं हो रहा है हमारे समश्या पदास जिगत की ये समश्या है कोई संबंद स्थापित नहीं हो रहा है कोई किशी को खोज रहा है कोई किशी को खोज रहा है ब्यवहार के धरातल पर हम अपने पेड़ टिका सकें और ब्यवहार की धर्ती पर चल सकें ऐसे आदर्स की ब्यवहार की खोज हमें करनी है मेरा चिंतन है कि उसके लिए एक नया रास्ता अपनाना होगा रास्ते की खोज हमारे विचारों का चिंतन का खजाना है प्रकृती एक पेड़ को देखता हूं तो भी नया चिंतन आ जाता है एक रजकन को देखते तो भी नया चिंतन आ सकता है और एक राजपत को देखते तो भी आ सकता है मन में एक चिंतन आया कि राजपत कितना विशाल नेशनल हाई वे और कितना विशाल इधर उधर एक देखो तो ऐसा लगता है कि उबव मंजिला घर बनाने की कोई तैयारी हो इतना विशाल राजपत प्रस्ण हुआ क्यों? कि सुविधा हो जाए संपर्क स्थापित हो जाए याता यात की सुविधा हो तो फिर प्रस्ण आया कि राजपत इतना बड़ा जरूरी है तो क्या जीवन का पत जरूरी नहीं है? हमने जीवन का पत इतना बड़ा कहां बनाया? जीवन का पत तो बहुत संकरा होता जिया रहा है जीवन का पत है अहिंसा करुणा मैट्री वे तो शिकुड रहा है और जो हमारी चलने का पत है बहानों का पत है बहानों का पत तो विशाल हो रहा है और जीवन का पत संकुचित और शिकुड रहा है दोनों में संगती नहीं है अगर राजपत विशाल बने तो उसके साथ साथ जीवन का पत भी इतना विशाल बने कि उसमें सब समा जाए हमारी समस्या है शिकुड रहा है एक आदमी जा रहा था बरसा का मोशम बरसा आगी भींगने लगा एक बड़ा प्रासाध देखा सुचा कि कुस देर के लिए विस्वाम कर लूँ बीतर गुसने लगा तो प्रहरी विसंतरी ने रोक दिया कि कहा जा रहे हो अरे भई बरसा आ रही है पाँच मिन्ट विस्वाम कर लूँ कि भीडर नहीं जा सकते ये प्रासाद है ये कोई धर्म साला ने ये तुम भीतर नहीं जा सकते रोक दिया बेचरा आगे चला थोड़ी दूर गया रेक जोपड़ी आई जोपड़ी में छोटी सी जोपड़ी चार आद में तो पहले बैचे थे बस चार से आगे कोई अवकास नहीं था बेचने का वहां गया और बला भया थोड़ी देर भी स्रम करना चाहता हूं आजाओ भीतर आजाओ चार की दिगए पांच हो गए शिकुड गए और पांच हो गए ये बृत्ती का जो अंतर है एक जहां जहां एक बड़पन या सत्ता या अधिकार या पदार्थ हावी होता है वहां चेतना शिकुड जाती है और जहां रिदय है करुणा है वहां चेतना का विश्टार होता है उमास्वातिने तत्वा सुत्र में लिखा संकोच विशरगर संकोच और विकोच आत्म प्रदेशों का संकोच भी होता है विकोच भी होता है हमारी चेतना का विश्टार भी होता है और चेतना का संकोच भी होता है आज की समश्या यह है कि पदार का आयाम विश्टार पा रहा है और चेतना का आयाम संकोच पा रहा है हमें इस पर ये को बदलने है बदले बिना हम नए अहिंसा की कल्पना कर सकते और संती की कल्पना कर सकते अगर हमारी अभिमक्तापदार्kt की और है तो फिर अहिंसा मेत्री करूना शान्ती समझोता जैसे सब्दों को समाप्त कर देना चाहे और अगर हमारी अभी मुक्ता चेतना की ओर है तो इन सब का विकाश होगा और समाज बहुत अच्छा होगा ये सब कैसी होशकता है इस पर हमें बिचार करना है केवल सब्दों के सहारे और मैं तो ये भी मांता हूं कि केवल विचारों के सहारे हम मंजिल तक पहुंच सके मुझे कठिल लगता है हमारी जिष्टे में और अनेग बरसों तीन दसक, चार दसक, पांच दसक हो गए आचारी तुलसी ने और मैं भी साथ था इस विशे में काफी ध्यान दिया चिंतन, मनन किया मन्थन किया अनवेशन किया शोद की आखी निश्कर्थ पहुंचे कि चेतना का रूपान तरन किये बिना समश्या का समाधान नहीं है और चेतना का रूपान तरन प्रयोग के बिना संभव नहीं अभ्यास के बिना संभव नहीं कि अवल उपदेश से कोई बहुत बड़ी बात नहीं हो सकती उपदेश का मन्च है मैं भी बोल रहा हूँ पर आपको बता दूँ कि मैं स्वयम इस बात कानुभव भी कर रहा हूँ कि मैं जो कहूंगा उससे कोई परिवर्तन हो जाएगा ये मानो तो मेरी भ्रंती होगी किसी बेदानती से पूछा कि सत्य क्या है ब्रंती क्या है उसने बड़ा शत्य को तर दिया कि मैं तुम्हें उपदेश दे रहा हूँ ये मेरी भ्रंती है तुम नहीं मानोगी ये सत्य आप विचार करें सत्य क्या है ब्रंती क्या है तो फिर कैसी हो सकता है ये तो मात्र एक प्रेरना है प्रेरना भी जरूरी है प्रेरना के लिए तो उपदेश है प्रवचन है मंच है ये सारी बाते हैं किन्तु आखिर सचाई यह है कि परिवर्तन के लिए हमें एक प्रक्रिया को अपनाना उसका अपना प्रोशिस है उसके एक अपनी प्रक्रिया है एक प्रक्रिया को अपनाना होगा और आज के बयानी युग में परिवर्तन की प्रक्रिया बहुत साफ हो गई मैंने स्वयम हठी योग योग अध्यात्म के अनेक बड़े-बड़े ग्रंथों का पारायन किया ज्धान भी किया पर कुस बातیں समझ में नहीं आ रही थी किन्तु जब अध्धात्म के साथ दिज्यान का अध्ध्यन शुरू किया दोनों का तुलनात्मक अध्ध्यन किया है दोनों में मेछ देखा तो जो बाते हमारे पुराने करंथों में ब्यख़्ा साफ नहीं हो रही थी वे बातें बहुत साफ हो गई क्लियर एक दम बिल्कुल साफ हो गई जान का विकाश हो रहा है ये नमाने कि आज का युग कोई बहुत खराब है मैं तो नहीं मानता आज के युग में बड़ी अच्छाईया है और जान का बहुत विकाश हुआ है इतनी नई नई बातें खोजी गई है कल ही एक भाई ने जो संसका चेनल के कारी करता है उन्होंने दिखाया कि वीडियो में छोटा सा वीडियो में एक छोटी सी पत्ती उसमें कितने चित्रा जाते मैंने का ये तो है ज्यान का नियम था स्थूला सुक्ष्मम ज्यान का अर्थ क्या कि स्थूल पर मत अटको स्थूल से सुक्ष्म की और प्रस्थान करो धरम का यही मतलब है स्थूल से सुक्ष्म की और इंद्रिय चेतना से अतिंद्रिय चेतना की और तुम्हरा प्रस्थान हो और बिग्यान का यही प्रस्थान है फूल से सुक्षम की ओह जाना कितना सुक्षम का विकाश किया है कितना हाँ नानी टेकनिक आगई नेनो टेकनिक का विकाश हो रहा है कितना सुक्षम का विकाश हो रहा है हमें उस टेकनिक पर भी विचार करना है धर्म के पास भी कोई एक टेक्निक होनी चाहिए बड़ी समश्या है एक और बिज्ञान का जगत काम कर रहा है बिज्ञानिक हजारों हजारों बिज्ञानिक पूरे विस्व में सत्थ की खोज में लगे हुए हैं और दूसरी और हमारे धर्मिक लोग हैं ये मानकर बेठ गए कि सत्थ की खोज तो हमारे पुर्जों ने कर ली वे कर ली आज हमारे लिए कुछ भी बच्चा नहीं अब बना कैसे हम इस युक के साथ चल पाएंगे कैसे धर्म कोई अपनी महत्ता या प्रासंगिक तस्थापिक कर पाएगा हमें इस पर विचार करना है तो विचार करें तो अहिंशा जिसकी सबसे ज़्यादा जरूरी जरूरत है रोटी की जरूरत है पानी की जरूरत है मकानी की भी जरूरत कपड़े की दवा की सब बातों की जरूरत है पर सही अर्च में देखें कि सबसे ज़्यादा जरूरत है अहिंसा की अहिंसा है तो आपको रोटी पानी भी मिल सकता है अहिंसा हो जाए तो ने रोटी मिलेगी ने पानी मिलेगा कुछ भी नहीं मिलेगा तो सबसे जरूरी बात है अहिंसा, उसके लिए हमारा प्रेत नहीं है, प्रेत बिलकुल कमजोर है, अब प्रेत न कहा है, हिंसा के लिए कितना प्रेत, अब बजर देखें, हिंदुस्तान का देखें, पाकिस्तान का देखें, चाहे और किशी भी रास्ट अमेरिका का देखें, आप देखेंगे कि सस्त्रों के लिए कितना बड़ा बज़ट और मानव ताके निर्मान के लिए कितना बज़ट तुलनक है दोनों की कहीं कहीं तो मानव विकास के लिए मानव निर्मान के लिए कुछ बज़ट है यानि मुझे पता नहीं है अब यह हम आ रहे थे और रस टेम एक होस्पिटल आया मेंटल होस्पिटल मानस रोग चिकित सा यह होस्पिटलों से काम नहीं चलेगा अब तो मेंटल होस्पिटल जादा बनाने जरूरी होते जा रही है क्योंकि आज बिमारियां सरीर की ही नहीं है आज के Medical Science के नए निश्कर्शों के आधार पर आप देखेंगे कि सो में 77,प्रतिसत बिमारियां साइको सोमेटिक है मानसिक रोगों की है मनए काइक रोगों की बिमारियां है वह होस्पिटल काम नहीं करेगा उसके लिए तो मैंटल होस्पिटल और जिस समाज में मानसिक चिकित्सा केंद्र जेल याने पागल खाना जेल ये ज़धा होते हैं वह समाज हिंसा का समाज होता है और तो मानसिक रोग भी हिसा का फली थे अगर अहिसा का भाग हो हर स्थिती में आद्मी शंती में रच सकता है और मानसिक बिमारी से ग्रस्त कभी नहीं होता प्रशिक्षन की जरूरत है हमने अहिसा यात्रा का क्रम शुरू किया केवल मत मारो यहां तक हमारी बात सीमित नहीं है हम चाहते हैं कि हमारा मस्टिश के मानव का मस्टिश के एक विद्यार्थी का मस्टिश के प्रारम से ही अहिसा से सुसंस्कृत हो जाए मैंने तो यहां तक कहा कि एक सहिनिक एक पुलिस का सिपाही एक सुरक्षा कर्मी उससे भी अहिंसा का प्रशिक्षन अवेश्य मिलना चाहिए जा इंसा का प्रशिक्षन तो मिलता है उसके साथ-साथ अहिंसा का प्रशिक्षन मिले तो फिर आपको अलग से मानवा, धिकार, आयोग बनाने की कोई जरूरत नहीं पड़ेगी और ऐसे और कोई भी जरूरत नहीं पड़ेगी और व्यक्तिगत जीवन उनका अच्छा रहेगा और मैं तुए मानता हूं कि अहिंसा का प्रशिक्षन है वे जितना अपने कारिय में दक्ष होगा कि एवल हिंसा के प्रशिक्षन वाला उतना दक्ष नहीं हो शकता अहिंसा का मूल आधार है अभः अभः के बिना कुस नहीं होता कि भः के बातावर्ण में जीना एक आदमी सोचता है कि अमुक जाती वाला है वहां में नहीं जा सकता डरता है जाने से दूसरा वहां जाने से डरता है ने समाज का विकास होता ने आर्थिक विकास होता और ने और कोई अच्छा विकास हो सकता सबसे बड़ी बात है अभाई की चेतना का विकास हमने ऐसे प्रयोग किये हमारे पास बहुत डरे हुए लोग आते हैं आए हैं, हमने प्रयोग किया, अभाई की अनुप्रेक्षा एक प्रयोग है, हम को राउपदेश नहीं देते हैं, को रे प्रवचन कार नहीं है, हम प्रवचन पचास प्रतिसत प्रवचन है, तो पचास प्रतिसत हमारा प्रयोग ज्यादा प्रतिसत भी हो सकता है, हमने दस दि का प्रयोक किया सिविर में और देखा पूछा तो घर वालों ने बताया का अस्ती प्रतिसा डरना तो बंद हो गया थोड़ा बहुत और बाकी हो जाएगा अभई की अनुक्रेक्षा अभई की चेतना कैसे जागे सबसे बड़ी जरूरत है अभई की उसका बदला ले लिया ये प्रतिसोद की बात है और यहां भगवान बुद्ध का वे बच्चन बड़ा सुन्दर है नहीं बेरेन बेरानी सम्मन पीद कलाचने बेर से बेर कभी शांत नहीं होता उसकी परंपरा चलती है और इतिहास में मिलेगा कहानियों में ब्यक्षानों में मिलेगा बेटे को मार दिया फिर उसके बेटे ने उसको मार दिया फिर उसको मार दिया पीडियों तक बराबर यह चलता रहा है बेर से बेर शान्त नहीं होता, तो प्रतीसोद के इस्ठान पर प्रतिकार, इतना बड़ी असब्द है, प्रतिकार, महत्मा गांधी ने जो अहिंशा का एक नया दर्शन दिया था, उसका मुख्षठाक प्रतिकार, यह अभाय और प्रतिकार, असहयोग, बुराई का सहयोग मत करो, इसा का सहयो मत करो, हिंसा को सहरा मत दो आचारी तुलसी ने एक बार कलकता की बड़ी सभा में प्रवशन करते विए कहा था का हिंसा लंगडी है, अपने पैरों से नहीं चल सकती वह अहिंसा के कंधे पर बैश कर चलती है उसको अहिंसा का बाता मिलता है तो अहिंसा भी पनपती है और अगर वह नहीं मिले सहरा तो इंसा चल नहीं सकती हम इंसा को सहरा नहीं दे कि अबल कार खाने नहीं आदमी बनाने का कार खाना तैयार करना है तो मैं मानतूं आइसा प्रशिक्षन का कारी जीवन विज्ञान का कारी ये मानवता के निर्मान का कारी है जहां से अच्छे व्यक्तितों का निर्मान होगा और जिसे समाज का भला होगा इसलिए आप विचार करें हिंदुस्तान का राजदूत चीन के समराज के पास गड़ा चंद्रगुप्ट का जमाना होगा यहां के समराज की उस समय बड़े-बड़े हुए असोग चंद्रगुप्ट वहां गया वहां से बापस आया आप जानते हैं कि बिरोधि विचार वाले या प्रतिक्रियात्मक विचार वाले इर्षा वाले लोग होते हैं दूत आया उससे पहले ही समराथ के कान भर दिये कि इसने वहां जाकर आपकी बहुत हलकी बात किये और वहां उसकी तो बढ़ाई किये और आपकी हलकी बात किये अब समराथ होते हैं ठोड़े ब्रिकुटी तन गई आती देखा ब्रिकुटी तरन गई दूप समझ गया कुछ ने कुछ हुआ है बेठा और समराच ने कहा कि तू गया था मेरा प्रती निरी बन कर और मेरी एक उच्चता दिखाने के लिए तू ने जाकर हलकी बात दिखाई है उसने का समराच मिनिट ऐसा कुछ नहीं किया कि तू ने का याद कर तू तू ने क्या कहा कि आप बताईए कि तू ने ये कहा चीन के समराच से कहा कि आप तो पूनम के चांद के समान है मेरा समराच तो दूट के समान है कितनी हलकी बात की दूट बोला महराच आप मेरे आसर को समझे ये कुछ लोगों ने आपको बता दिया मैंने कोई हलकी बात ने की मैंने रहष से पून बात कही थी तो रहष क्या इसमें रहष ये है कि पूनम का चांद अस्त होने को है एक कम आई और एक कला कम हो जाएगी और दूज का चांद तो बर्दमान होता है कि उतरोते कलाएं बढ़ती चली जाएगी तो आपकी कला तो बढ़े गी रुसकी घर्टी जा रही है इतने में खुश हो गया समराब हम जीवन के रहष को समझने का प्रेत्न करें जीवन का रहष क्या है उसे हमें समझना है कि हमारा जीवन बर्दमान रहे कलाएं बर्दमान रहें घर्टी नह जाएं और वह अहिसा के द्वारा संभव है इसलिए आप अहिसा को खुब गहराई से समझने का प्रेत्न करें और मैं तो मैं तो मानता हूँ वह ब्यक्ति प्रेत्न करता है जो सब से पहले अपने जीवन को बदल लेता है अपनी चेतना का रूपांटन कर लेता है अपने आवेशों को शांत करता है अपने इमोशन पर कंटो स्थापित कर लेता है बस इतना हो जाए तो फिर धर्म धर्म की बात तो ठीक है अपनी अपनी रुची अपनी मानिता कोई कैसे उपासना करता है कोई कैसे ही करता है उसमें हमें जाना ही नहीं चाहिए हमें तो जाना है जो एक मानवता के लिए मूल आधार भूत बात है और कोमन है सब के लिए समान है उस बात पर हम विचार करें चिंतन करें मानव अच्छा बन गया फिर आप सुतंतर दें कि वे क्या करता है क्या निश्किया चिंता नहीं करें सबसे बड़ी चिंता है मानव का निर्मान ओम आर्वा